हे नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आप सभी का हमारे youtube channel S K agriculture में। आज की इस वीडियो में ना हम आपको बताने वाले हैं boring को लेकर कि जब भी आप बोरवेल करवाते हो तो कौन सी वो तीन बातें हैं जिनका आपको ध्यान रखना है ताकि आपके बोरवेल में ज़्यादा संभावना रहे कि आपके बोरवेल में पानी भी आए, बोरवेल टेढ़ा भी ना जाए और आपका जो पैसा है वो भी बर्बाद ना जाए। तो इस वीडियो को ना आप शुरू से लेकर आखिर तक ज़रूर देखना, जो भी बातें बताऊँगा वो आपके बहुत ही काम आने वाली है बोरवेल करवाते समय। वीडियो को अभी से ना लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए और अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर ज़रूर दबा दीजिए ताकि आगे भी आपको खेती से संबंधित तमाम प्रकार की वीडियो हमेशा देखने को मिलती रहे। किसान भाइयों, एक बोरवेल करवाने में किसान भाई का तकरीबन एक लाख रुपए का खर्चा आता है। ऐसे में अगर किसान भाई को बोरवेल में पानी नहीं मिलता है तो वो लाख रुपए उसके बर्बाद चले जाते हैं। ऐसे में अगर हम जब भी बोरवेल करवा रहे हैं तो जो बातें मैं बताने वाला हूँ उनका ध्यान रखते हैं तो आपको बहुत ही ज़्यादा हेल्प होगी और आपके चांस ज़्यादा रहेंगे कि आपको पानी मिल जाएगा। ऐसे में मैं यहाँ पर कोई विधियाँ नहीं बता रहा हूँ, कोई ऐसा तरीका नहीं बता रहा हूँ कि इस तरीके से आपको पानी चेक करवाना है। मैं सिर्फ वो बताऊँगा कि जब आपका पॉइंट फिक्स हो जाए कि यहाँ पर हमको जो है boring करवानी है, उसके बाद जब मशीन आती है तो कौन सी बातों का ध्यान रखना है या पॉइंट फिक्स करते समय कौन सी बातों का ध्यान रखना है। तो सबसे जो पहला पॉइंट आता है हमारा वो ये आता है कि जिस पॉइंट पर आपकी boring करने के लिए मशीन आकर खड़ी हो जाती है तो आपको जैसा पता ही है कि मशीन जो होती है, बोरवेल जो होती है, वो अपने चार जैक पर खड़ी रहती है। ऐसे में आपको वहाँ पर ध्यान ये रखना है कि जिन जैक पर वो खड़ी है उनके नीचे का जो बेस होता है वो कहीं छोटा तो नहीं है, जहाँ पर वो खड़ी है वहाँ की मिट्टी हल्की तो नहीं है। इन सब बातों का ध्यान रखकर ही मशीन को खड़ा करवाए, क्योंकि देखिए अगर जब मशीन चलेगी कंपन की वजह से या किसी भी आ, मिट्टी हल्की होने की वजह से, किसी भी अन्य कारण की वजह से, अगर मान लीजिए बोरवेल का कोई भी एक जैक, उस मशीन का चार जैक होते हैं, उनमें से कोई सा भी एक जैक अगर हल्का सा भी टेढ़ा मेढ़ा होता है, एक सूत पर भी अगर टेढ़ा होता है, तो आप मान के चलिए कि आपका जो बोर है वो ज़मीन के अंदर कितना टेढ़ा जाने वाला है। तो इन बातों का ध्यान रखें, मशीन को अच्छी तरीके से अपने खेत पर, अपने पॉइंट पर खड़ा करवाए ताकि आपका जो boring, जो बोर बोर होने वाला है वो टेढ़ा ना जाए। पहली बात तो ये ध्यान रखनी। दूसरी बात, जब आप कोई निशान फिक्स कर रहे हो, पॉइंट फिक्स कर रहे हो कि यहीं पर हमको boring करवानी है, तो उस समय पर आपको देखना पड़ेगा कि आपके आसपास क्षेत्र में कोई ना कोई ट्यूबवेल तो होगी। तो उसमें आपको दो बातों का ध्यान रखना है कि पहला तो ये है कि उस किसान भाई के जो आपके आसपास हैं कितने fit पर पानी आया था, किस प्रकार का पत्थर आया था उस बोरवेल में। क्योंकि कई बार होता है किसान भाइयों की ज़मीन के अंदर एक तो बिल्कुल सफ़ेद धुआँ निकलता है, यानी कि जो कड़क पत्थर आता है सफ़ेद वाला, उसमें पानी का चांस ज़्यादा होता है। एक आता है ब्लैक, बिल्कुल राख के जैसा धुआँ निकलना शुरू हो जाता है boring से, तो वो होता है काला पत्थर, तो उसमें पानी की संभावना कम रहती है। ऐसे में आपके आसपास जितने भी ट्यूबवेल हैं किसान भाइयों के, उनका पूरा हिसाब लीजिए कि कितने fit पर पानी आया था, कौन सा पत्थर था जिसमें पानी आया था, किस प्रकार से आया था। तो उसी हिसाब से जो है ना आपको भी अपना पॉइंट फिक्स करवाना है। और जितना आसपास किसान भाइयों के बोरवेल हैं 300 फीट 400 फीट 500 फीट, उतनी ही गहराई के बोरवेल आप भी करवाएँ ताकि आपके भी ज़्यादा चांस रहेंगे कि आपको भी जो है वहाँ पर पानी मिल जाएगा। इसके अलावा भी किसान भाइयों ना एक बात का और आप ध्यान रखना कि जब भी आप पॉइंट फिक्स करवा रहे हो, जिससे भी आप पानी का पता लगवा रहे हो, जो गांव में आपके जो देसी तरीके होते हैं उनसे अगर आप पानी का पता लगवा रहे हो तो वो आपको ये भी बताएंगे कि यहाँ पर पानी किस दिशा से किस दिशा की ओर बह रहा है, तो मशीन को भी उसी प्रकार से आपको सेट करवाना है। हमेशा ध्यान रखना है कि अपोजिट डायरेक्शन में मशीन को सेट नहीं करवाना है। जैसे आप मान लीजिए कि ईस्ट से वेस्ट की ओर अगर पानी बह रहा है, इनकी पूरब से पश्चिम की ओर पानी आपको जो पॉइंट फिक्स किया है आपके, उसने बताया कि यहाँ पर जो है ना पूरब की साइड से पानी पश्चिम की ओर जा रहा है, तो जब आप मशीन वहाँ पर सेट करवाओगे तो मशीन का मुंह भी पूरब से पश्चिम ही होना चाहिए, उसको अपोजिट डायरेक्शन में सेट नहीं करवाना है। इससे क्या होता है कि अगर मान लीजिए थोड़ा बहुत भी अगर आपका जो बोर है वो टेढ़ा मेढ़ा जाता है तो अगर अपोजिट डायरेक्शन में मशीन खड़ी रहेगी तो वो साइड से निकल जाएगा, और जैसे पानी बह रहा है उसी हिसाब से अगर आप मशीन को सेट करवाते हो तो उससे जो अगर थोड़ा बहुत भी अगर टेढ़ा मेढ़ा भी जाएगा तो वो उस पानी वाली लाइन पर ही रहेगा। तो इससे भी आपके चांस बढ़ जाते हैं कि अगर बोरवेल थोड़ा टेढ़ा भी जाएगा तो भी आपको पानी मिल जाएगा। तो इसके अलावा भी छोटी छोटी बातें होती हैं जिनका आप ध्यान रखें, इन बातों का भी ध्यान रखें। इससे जो है ना आपके चांस बढ़ेंगे कि आपका बोरवेल खाली नहीं जाएगा, आपको पानी मिलेगा। तो उम्मीद है ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना। मिलते हैं अगली नई वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।